हाल ही में भारत के जो समुद्र और रिसर्च से जुड़ा हुआ मंत्रालय है, उन्होंने press information bureau of India का ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिलीज था, जहाँ से मैंने इस पॉइंट को लिया है। समुद्रयान भारत का पहला मानव समुद्र मिशन है, इसके बारे में खबर आई है करंट अफेयर्स के नजरिए से। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, सभी इसको आप ध्यान से देखेंगे। ये भारत का पहला मानवयुक्त महासागर मिशन है जिसका नाम समुद्रयान है, ये लॉन्च किया गया है। ध्यान रखेंगे आप कि इस मिशन के आरंभ होने के साथ साथ भारत, अमेरिका, रूस, जापान, फ्रांस और चीन, यानी कि भारत से पहले ये पाँच देश थे जो कि जिनके पास अपना एक सी मिशन था। सी मिशन नहीं बल्कि इसको Deep Ocean Mission कहना चाहिए। तो इन पाँच देशों के बाद भारत छठा देश बना है जैसा कि जिनके पास अपना इस तरीके का एक स्ट्रेंज या एक अनूठा मिशन हम कहें तो है। देखिए, आप सभी जानते हैं कि बदलते आर्थिक परिवेश में या फिर टेक्नोलॉजी के विकास के साथ साथ अलग-अलग जो एक्सकेवेशन के एरियाज हैं, चाहे वो समुद्र हो, चाहे वो आपके ध्रुव हो, चाहे नॉर्थ पोल या साउथ पोल कहें, या फिर बहुत गहरे गहरे गार्ज हों, और या, या यहाँ तक कि दूसरे ग्रह पर भी जो संभावनाएँ हैं वो तलाशी जा रही हैं, स्रोत जो है वो लगातार खोजने का काम चल रहा है। तो उसी दिशा में भारत ने भी कुछ समय पहले Deep Ocean Mission जारी किया था और उसी मिशन के अंतर्गत ये समुद्रयान नाम का जो एक आपका हम कह सकते हैं कि मिशन है वो लॉन्च किया गया है। मानव रहित रोबोटिक वाहन और 6000 मीटर परिचालन क्षमता है इसकी। इस प्रणालियों पर लगभग दो दशक के से काम किया जा रहा है और NIOS राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान यानी national institute of ocean research इस पर लगातार काम कर रहा है और पूरी तरीके से ये स्वदेशी क्षमता से, ये चीज भी आप याद रखेंगे, पूरी तरीके से इंडिजेनस कैपेबिलिटी के साथ ये बनाया गया है, पूरी तरीके से स्वदेशी रूप से ये बनाया गया है। मत्स्य 6000 इस पनडुब्बी का नाम है। ये जो पनडुब्बी है जो विकसित की गई है इस Deep Ocean Mission के लिए समुद्रयान के अंतर्गत, उसका नाम है मत्स्य 6000। मत्स्य जैसा कि आप जानते हैं शुद्ध हिंदी में मछली को कहा जाता है और 6000 इसके आगे जो सफिक्स लगा है वो एक तरीके से डिनोट कर रहा है जितनी गहराई तक ये जा सकता है। और 2024 की दूसरी तिमाही यानी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर तक ये परीक्षण के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो यहाँ से आपने दो तीन पॉइंट लिए कि भारत का Deep Ocean Mission जो कि लॉन्च किया गया है NIOS national institute of ocean research के अंतर्गत, वहाँ पर मत्स्य 6000 का एक पनडुब्बी बनाई जा रही है। इस इस प्रस्ताव के अंतर्गत। अभी आप जान लीजिए कि Deep Ocean Mission क्या है। पीआईबी पर ही कुछ समय पहले इसका रिलीज आया था। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में जो आर्थिक मामलों की समिति है उसने Deep Ocean Mission पर अपने प्रस्ताव को मंजूरी दी है। और एक चीज आपको और बहुत महत्वपूर्ण याद करनी है कि ये समुद्रयान जो आपका कार्यक्रम है ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत हो रहा है। कुछ जो है यहाँ पर ये भी कंफ्यूजन हो सकता है जहाजरानी मंत्रालय के अंतर्गत या फिर आ, या फिर science and technology department के अंतर्गत भी एक कंफ्यूजन हो सकता है आप लोगों को। तो याद रखेंगे M O E S ministry of earth science के अंतर्गत ये Deep Ocean Mission जो है वो आपका चलेगा। और इसका मेन उद्देश्य जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि गहरे समुद्र में जो संसाधन है, संभावनाएं हैं, उनका पता लगाएगा और इन संसाधनों का सतत उपयोग कैसे हो, यानी कि बहुत एक्सटेंसिव जो है यूटिलाइजेशन नहीं करना है, सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन कैसे किया जाए ताकि लंबे समय तक समुद्र जो है वो मानव विकास के लिए फायदेमंद रहे, उस दिशा में किस तरीके से प्रौद्योगिकी का विकास किया जाए। ये मिशन तीन साल के लिए चल रहा है। इसकी कुल लागत 4077 करोड़ रुपए रहेगी और पहले चरण की अनुमानित लागत जो है वो 2823 करोड़ रुपए रहेगी। Deep Ocean Mission बेसिकली जो ब्लू इकोनॉमी की पहल है भारत सरकार की, उसके अंतर्गत एक मिशन मोड में ये चलने वाला प्रोजेक्ट है। तो आपके लिए एग्जाम के नजरिए से जो दो तीन सीखने वाली चीजें हैं वो ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ Science ने इसको लॉन्च किया है। Deep Ocean Mission जो कि 2021 से 2024 तक चलेगा, इसके अंतर्गत मत्स्य 6000 नाम की पनडुब्बी को बनाया जा रहा है और समुद्र के सतत प्रयोगों को, समुद्र के संसाधनों के सतत प्रयोग को आगे बढ़ाने के लिए ये कार्यक्रम चलाया गया है। इसके साथ ही एक और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट आप देखिए इसी टॉपिक से जुड़ा हुआ है कि यूनाइटेड नेशंस ने, यानी कि यूएन ने ये जो डिकेड चल रही है दशक 2021 से लेकर के 2030 का, इसको किस नाम से इस दशक को घोषित किया हुआ है? तो आप देखिए कि सतत विकास के लिए महासागर विज्ञान, ocean sciences for sustainable development, इस दशक के रूप में यूनाइटेड नेशंस ने 2021 को 21 से लेकर के 2030 के इस डिकेड को डिक्लेयर किया है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि टेक्नोलॉजी के विकास के साथ साथ एक बात तो पूरी तरीके से साबित हो चुकी है कि oceans are very important and यहाँ पर जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है कंट्री का वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत जैसा कि आप जानते हैं एक बीच में हम कह सकते हैं ब्रिज का काम करता है, जो आपका ईस्ट चाइना सी है या फिर इंडो पैसिफिक जो एरिया है, और वेस्टर्न वर्ल्ड यूरोप और यूएसए, इसके अलावा आपका जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है, इनके बीच में जो हमारा इंडियन ओशन है वो एक तरीके से ब्रिज का काम करता है। और इंडिया का जो लोकेशन है तीन तरफ से हम घिरे हुए हैं, लगभग 7517 किलोमीटर की हमारी कोस्ट लाइन है, तट रेखा है, और लगभग तेरह द्वीप है।
तो इतनी बड़ी भारत के पास एक एज है, ज्योग्राफिकल एज है, जिसका कि इस्तेमाल अब धीरे धीरे करने की संभावनाएं बन रही हैं। यहाँ पर आप ये भी बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि फॉरेन पॉलिसी के नजरिए से बहुत लंबे समय तक भारत ने ये चाहा कि इंडियन ओशन का जो एरिया है वो ज्यादा लाइमलाइट में ना आए, क्योंकि उसमें अगर दखलंदाजी बढ़ती है चाहे वेस्टर्न कंट्रीज की या फिर जो रशिया और चाइना की जो स्थिति है, जो एक कवर करने का तरीका है, वहां से भी भारत कहीं ना कहीं इस चीज से हमेशा डरता रहा। लेकिन अब जैसे जैसे हमारी सामरिक क्षमता में विकास हुआ है, कहीं ना कहीं अब हमने भी उस रास्ते पर आगे बढ़ने की कोशिश की है that before everyone anyone else grab that opportunity, we should grab that opportunity. तो अब इस दिशा में भारत काम कर रहा है। यहाँ पर यह भी आप जान लीजिए कि भारत के कई राज्य समुद्र तट रेखा से जुड़े हुए हैं, जिनमें कि आप याद रखेंगे इस चीज को, गुजरात आता है। अगर आप चलें वेस्ट टू ईस्ट की तरफ, सबसे पहले गुजरात है, फिर महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटका है, केरला है, तमिलनाडु है, उसके बाद आंध्र प्रदेश है, ओडिशा है और उसके बाद वेस्ट बंगाल। ये भारत के राज्य है जो समुद्र तट रेखा से जुड़े हुए हैं। तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कंटेंट को आप सभी लोग नोट करेंगे। एग्जाम रेस हिंदी को जरूर सब्सक्राइब करिए, डेली इंपॉर्टेंट लेक्चर यहाँ पर अपडेट होते हैं। Thank you.